सब्सक्राइब नहीं किया तो फोरें सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बला आइकॉन पर दियक करने ताके मजीद आने वाले वीडियो जहां वक्तन ववक्तन आपके लिए इस चैनल पर प्लोड करते हैं वो आपको वक्तन मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफी तो रुकती नह हो जाओ और उसको पुक्ता कर लो तो काफी हो जाएगी तुमारे लिए कोई मुरीद तो किसी और शेक का है महर और आद वजाइब जिसे पिसाल कि देबर दूसरों की लोग मुरीद हैं आपके वीडियो देखते हैं सुनते हैं वो पढ़ते हैं उनको फ्यूज और बरकात ह उसकी वज़ाई यह है कि जो बी कुछ उसको मिल लए वसकी शेक की बरकात से मिल लए तरह पर लेकिन हर उस आदमे को यह समझना चाहिए न चाहिए या बगादा बहत है, निजबत रखता है, तो वो यह ना समझे कि मेरा ये शेख के वज़ा से के पास कुछ नहीं था, या जहां से मुझे मिल गा है, या मेरा शेख कम्ज़ोर है, उसको उसके शेख की बरकत से मिल रहा है, ये बात जरूर रखनी चाहिए उसको याद़ा, कभ आपने दी है, लेगन फिर आप देखते हैं के शेख बगासरत है, और बहुत सारे अकसर ऐसे हैं, आता जाता नहीं है, ना कुछ देना चाहते हैं, और उबच्पन में या किसने बैत करा दिया तो क्या अभी उसकी पीछे लगा रहे हैं? नहीं है, तो ये तुझे शेख में कल्बी हालत करें, और उसके अपने जरूरत करें, अगर उसके दिल में ये बात आती है, कि मुझे तो बच्पने में जब दस्ती बैत करा दिया था, या वो खांदानी मौरिसी जो बैत चलती रहती है, वो हो गए ये विरासती बैत, और वो मुतमईन नहीं है, तो उसकी बै तो उसकी बैत खतम हो जाती है, अब वो आदाद हो जाता है, आई नहीं सुनी बात है, ये तो एक कुलिया है, फिर वो अपनी तर्वियत कहीं सी भी ले सकता और कहीं भी बैत कर सकता, अज़ा मैं जैसे अपना अबरती शेख का जिकर फरमा आगे, तो कोई भी दुआ, कोई खुलने मैं कितना टाइम लगता, देखें, इसकी मिसाल बेकुल ऐसे है, जिसे जमीन में पानी तो है, लेकिन कहीं दस फुट पर है, कहीं सौ फुट पर है, कहीं हजार फुट पर, इसी तरीके से मिजज है, जब हम किसी चीज़ता जिकर करते हैं, तो गोया वो हमारे सितार पारियर से, क्षिए से, या हमारे जो करीम जो फरिश्टा और शैता है उससे मेल खाता है या नहीं खाता है. और जब वो मेल खाय जाता है उससे तो जल्दी हो जाती है और जब मेल लिखाता तो देर से होती है लेकिन वो उसके मुआफिक होता चला जाता है और उसका जबर हो जाता है उसके रुहानियत खुज़ जाती है लेकिन इसकी मैकसिमिम जो चीज है वो यहे है चालिश दिन से लेकर और बारा साल तर उसके विद्वार किया जिकर की रुहानियत को जाय हुए अब बाद वदायक में या चिलों में या उसमें कुछ अलग सी चीज़े रखने का होता है जैसे गुलाव रखते हैं निटाया रखते हैं कुछ दीगा चीज़े यह चीज़े श्रूर रखते हैं यह जिन से हम रप्ता करना चाहरे हैं उनकी गोह पसंद होती है खुष्भूआत जो हैं वो जुके मलायगा की पसन्ध है खुष्भू को पसंद कर नहीं वे एक फ़एश भी है ना मलाहू जमीलो वह यहुब जमालों कि अल्ल्ह जमील है और जमाल को कि पसंद करता है तो मलायगा खुष्भू पे आते हैं अच्छा अब ये देखें आप मजएगी बात ये कि हमारे आज का रिवाज नहीं है लेकिन एल अरब के आज का रिवाज बहुत है खुबी की बात ये है कि इसलामी अम वजाइफात के जितनी भी गानून वजा किये तोमाम एल अरब ने किये अहले हिंद में नहीं किया अहले अरब नहीं किया क्योंके हिंद में वजाए आए कहा से अरफ से आए अच्छा अब उन्होंने जो वहां के हुक्म रुहानियत और उल्म रुहानियत थे उन्होंने बाकाइदा बखूर डिजाइन किया अब वो डिजान किस तरह की अपने तजरबात से अब यह हुआ कि मुझ पर एक चीज खुली अब मैंने उससे मदद ली कि मैं यह अगर वजिखा पड़ू तो मुझे कौन से बखुर की जरुत होगी इसमें मदद उसने ली उसने कहा कि इसमें यह यह बखुर की जरुत होगी और यह समान रखो जल्बी होगा तो अब उसने वही बखुर बना कर वो जलाया और उससे वो कामियाव होगी आए ना सुझे बखुर तो वो बखुर एक कानूर बन गया उसका हम इस्तिमाल नहीं करते हैं लेकिन वो लोग जरूर करते हैं आप यह देखो कि वो आप भी अहल इदीज हैं वो नहीं मानते लेकिन रुख्या पढ़ते हैं और जब पढ़ा रहे होते हैं वा बखुर जल्ला होता है उसका वो ओध है संदल है जाफरान है और खाफ तोर पे ओध को तो बहुत ज़्याला पसंद करते हैं अच्छा मज़े की बात यह कि मलाइका के लिए भी ओध की ख़श्बों ज़्यादा उनको वो करती है अटेक्ट तो इसलिए आरब में सफ़साला ओध इस्तिमाल होता है और अब यह बात यह है यह बात है कि हर मजाईब में खुल्यू को पसंद किया गया अब तुम यह देखो कि जो बुदुष्ट हैं उनकी जो मंदर मूर्तियों मूर्तियों बनीवी होती मा देखो कि बढ़ सारी अगरबतियों कुछ लगए वो आम अगरबतियों होती है जो बजार से लियागे दिदोते हैं जो एक बाकादा उनके अपने बखूर के मैट्रेडिल से बनाते हैं अब चुकर जो चीज पुकती है जो कारुबारी को जाते हैं पेजा अब इसे तरह आईले हिंध हैं इनके हाँ जो बखुर जलते हैं वो Google है नुबान है इस तरह के बखुर पसंद करते हैं बोलो अरब में उद्ध का पसंद किया जाता है तो ये बखुर जलाने से ये मिठाई या फूल या इस तरीके से जिन्नातों को मिठाई पसंदे वो आवानों को जो जिन्नातों को मददगार होते हैं उनको मिठाई पसंदे, खुश्बू पसंदे, फूल पसंदे तो जब हम किसी के लिए रखते हैं एहतमाम करते हैं तो वो हम उसको नजर नहीं कर रहे होते हैं बल्कों उसके एक दावत होती है जल्द मुतमज़ होते हैं तमज़ उनकी दरफ जल्दी हमाई तरफ हो जाए अच्छा उसके बाद वो उठाकर खिलापी लिया दिया से लोग तो उन्होंने अरब में ऐसा रखा है आज भी अरब में जो आमिलीन हैं अरब के वो किसी भी अमल के साथ बगेर बखूर के नहीं करते अच्छा बखूर एक काईदा है बलके एक साथ से मेरी मुलगात हुई वो अरब में बहुत अरसा रे और उन्हेंने कुछ अरब के उस्टादों से ये काम भी सीकhा तो हम उस्चे कहने लगे कहने लगे सुर एफाता ला सहा कामल उन्होंने मुझे बताया भी जादत भी दिन सी तो वो मुझसे कहते थे कि इतना बखूर चलाना कि कमरे में धुए के लाव कुछ नदनाए मेने का तो इतने तो पैसे भी नहीं है यह वे रवाद कहने ने इसकी शर्ते ही है हदरत बायर बुस्तामीर रह्मतुल्ला अले को जब हदरत इमाम मुसा रजा ने तालीम किया सुरह पाता का अमल तो आपको चिलने बैठने का हुकम दिया गया आप चिलने बैठ जाओ ये इमाम के पास आये थे और इमाम के इन्होंने खित्मत मेर्स करी कि या इमाम मुझे तीस बरत गुजर गया और मैंने सक्त रियाज़ते की लेकिन वहासर नहीं को मुझे कुछ तो इमाम ने मुस्कुराए और कहा फरमाया के बैएज़दी हम तुम्हे तालीम करेंगे कुछ आया जाया करो अब ये दिए साल आता है या तिरे बस आपने फरमाया के यहाओ हमारे पास और बैठ जाया करो आपने स्वाल नहीं किए डिरे स्वाल आते हैं यहाओ हमाने और बैठ जाया की निए पूछा कि यह बैठ जाया जाया तो हुझा चालीस दिन का चिल्ला करा आप फरमाते हैं چالیس میں دین मुझे कशुष्ध हो गिया फिर जब कशुष्ध हुआ और मेरी मामलात ते हो गाई सारे तो फिर मैंने बखूर कोईलों पे डाला और अण्रुकस्द किया यह अलफाद है आपके मैंने बखूर कोईलों पे डाला और अण्रुकस्द किया तिसमा मतलब क्या हुआ कि इमाम ने उनको ये तालीम की ते बहूर भी कि साथ में बहूर भी जलाते रहे तो ये एक काइदा है और सब सितारों के और हुर्फों के यानि कि जिसे कि कोई कलाम अलिफ से शुरू होता है जी नून टे खतम होता है है ना जी जी तो अब अलिफ और नून का जो बखूर है वो हम जरूर इस्तिमाल करेंगे क्योंके एक इस खुर्फ मुहित है और एक सरे हुर्फ तो अब जब ये दो हम मिलागे बखूर इस्तिमाल करेंगे तो पूरी सुरह फाता का जो है कवर करेंगा हरास कालक बखूर इसी तरीके से शेख अब अब अबास बूनी रहमत अले लिखते हैं कि मेरी शेख अबदुलाहद से मुलकात हुई ये मक्के के एक शेख थे और इनके बारे में ये था कि ये सुरह इखलास के साहिब दावत हैं तो आप अब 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 एक तरह बैठे रहते थे किसे से मिलते जुलते नहीं थे बाद नहीं करते थे किसे तो आप नहाफिल पढ़ते थे या तवाफ करते थे तो शेख अबू एमेद अबास भूनी परमाता है कि मैंने शेख को देखा और नाम तो सुना भाँ ता लेङिध में कimp कम करते थे लोगजा उए देखा कि शेख टवाफ कर रहा है मैं शेख के पीछे भी चलता रा टवाफ करता रहा तो शेक को यह इसास होगी है उन्होंने का कि अबू एमद क्या हुआ तो आपने का हदरत हम मेरा नाम जानते हैं का हम ये भी जानते हैं तो आरे गाली क्या है जब इसे फारी हो जो हम से मिलना तो कहने जब शेक दावद मुझे कहा तुम मैं शेक के खिवाद आपने फरमाया कि तुम हमारी लिए आयो ना उन्हों का जी हुज़ू बात तो यह यह हम तुमें सुरह इखिलास तालिम करेंगे लेकि उसे कोई शरायत होंगे तो आप फरमाते हैं शेक ने मुझे साफ शर्टे बताएंगे उसकी जिसमें से एक शर्ट बखूर थी कि बखूर जो है पूरे टाइम में रोशन रहेगा रुकेगा नहीं जितना भी पढ़ रहे हो उतने टाइम में हाँ यानि कि कि क्यारीज दिन की दावात है चारीज दिन तक बखूर चलता रहेगा और खिल्वत में रहोगे और बखूर साथ लेगा और दूसरी शर्ट यह दी कि नायज जिस बचाना जिस तो अब इसका मतलब क्या हुआ? कि बखूर बजर्गों से? शाबित और एहमियत है इस रियाज़त में रियाज़त में एहम जुज़त है इसका आज कल तो भईया कौन रियाज़त करेगा बखूर पे? और लोबान में साथ बनावात है बेरोज़े का? और मौकल मार के जाओ उटाओ साथ होगा है तो आज कल बखूर मीर से? यह मैं आप बरते के बारे मैं आप शाख मागाए